हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने गूगल पर DSSSB टाइप किया है। अब हम किसके बारे में बात कर रहे हैं ये देखते हैं। देखिए, DSSSB ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट के बाद में फर्स्ट टाइम, पहली बार अपनी हिस्ट्री में, यानी कि जब से DSSSB स्टैब्लिश हुआ है तब से लेकर पहली बार उसने जो है वो Syllabus दिया है, और किसका, पार्ट बी का, यानी कि नॉन टीचिंग का या पार्ट ए का Syllabus पहले मिलता था, लेकिन अभी तक पार्ट बी का Syllabus, चाहे वो ग्रेजुएट टीजीटी हो या पीजीटी हो, उसका Syllabus नहीं मिलता था, किसी भी स्पेसिफिक सब्जेक्ट का नहीं मिलता था, पोस्ट स्पेसिफिक जो थी। अब उसने पहली बार ये ऐसा किया है कि आपको Syllabus दिया है, यानी कि इससे पहले लिखा होता था ओनली बेस्ड ऑन ग्रेजुएशन या बेस्ड ऑन पोस्ट ग्रेजुएशन या बेस्ड ऑन स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन। अब देखिए, जैसे ही हम यहाँ DSSSB टाइप करेंगे तो ये आपको DSSSB की वेबसाइट पर ले जाएगा, या मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहाँ से इसको डायरेक्ट कॉपी कीजिए और पेस्ट कर दीजिए। जैसे ही हम ये कॉपी पेस्ट करेंगे तो ये यहाँ हमें जो है वो DSSB के उस जगह पर ले जाएगा जहाँ पर ये Syllabus मौजूद है। Indicative syllabus Delhi subordinate services selection board, यानी कि ये एक्चुअल में Syllabus है, यहाँ हमको ये ले आया है। अब जैसे ही हमने यहाँ क्लिक किया, देखिए ये कल ही अपडेट हुआ है, और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ हमें ये आगे ले आएगा। इसमें मैंने सारी चीज़ों को मेंशन कर दिया है कि अब ये यहाँ हमें ले आया है। देखिए indicative syllabus, home, important information, indicative syllabus, ये देखिए नेविगेशन है। यहाँ अगर आपको कोई सा भी Syllabus सर्च करना है तो यहाँ टाइटल में आप उस सब्जेक्ट का नाम डालेंगे। अभी ये सारे सब्जेक्ट्स का Syllabus अपलोड नहीं हुआ है, ये वन टू थ्री डेज में, फोर डेज में, यानी कि इसी वीक में हो जाएगा। यहाँ सर्च पर डालेंगे, अप्लाई करेंगे, या फिर यहाँ से हम जो है वो वन बाय वन देख लेंगे। देखिए कौन कौन से Syllabus यहाँ मौजूद हैं और राइट में उसके डाउनलोड व्यू का ऑप्शन अवेलेबल है। देखिए indicative syllabus of work assistant horticulture in DSIIDC का है। उसके बाद में देखिए syllabus of TGT Punjab in DOE and NDMC, दो जगह पोस्ट आई हैं, ये रहा। इसी तरीके से देखिए फिजिकल साइंस का है या नेचुरल साइंस का है, ये स्पेशल एजुकेटर का है, स्पेशल एजुकेशन टीचर का है डीओई का। इसी तरीके से स्पेशल एजुकेशन ये टीजीटी का है, सोशल एजुकेशन टीचर का डीओई में। इसी तरीके से जो है वो टेक्नीशियन का है ओटीसी एसएसडी का। इसी तरीके से जो है वो नेक्स्ट है हमारा टेक्निकल असिस्टेंट का।
नेक्स्ट है हमारा स्पेशल एजुकेशन टीचर एनडीएमसी का। नाइन नंबर पर है indicative syllabus of scientific assistant chemistry and forensic science laboratory FSL का। नेक्स्ट है indicative syllabus of resource centre coordinator का। इसी तरीके से जो है वो हमारे ये Syllabus जो है वो नॉन टीचिंग के हैं। उसके बाद देखिए 15 नंबर पर बहुत इंपॉर्टेंट Syllabus है, indicative syllabus of physical education teacher, जिसको हम पीटी कहते हैं या पीटीआई कहते हैं। उसके बाद में फार्मासिस्ट का है, उसके बाद फार्मासिस्ट होम्योपैथी का है। उसके बाद देखिए बहुत ही अहम और इम्पोर्टेंट और वैल्यूबल है 80 नंबर पर indicative syllabus of PGT political science in DOE and NDMC, दोनों का सेम है। इसी तरीके से फिजिकल एजुकेशन का है, नेक्स्ट मैथ्स का है। अब उसके बाद में देखिए अगर इससे आगे पेज पर हमें जाना है तो हम नेक्स्ट करेंगे, या डायरेक्ट पेज नंबर टू पर चले जाएंगे या पेज नंबर थ्री पर चले जाएंगे, या अगर लास्ट में जाना है तो लास्ट में जा सकते हैं। या हमने नेक्स्ट किया, नेक्स्ट करने के बाद में देखिए नेक्स्ट पर आया हमारा indicative syllabus of PGT home science in DOE and NDMC, यहाँ देखिए। इसके बाद में पीजीटी हिस्ट्री, उसके बाद में पीजीटी हिंदी, उसके बाद में पीजीटी इंग्लिश, उसके बाद में जो है पीजीटी इंग्लिश मेल और फीमेल का इन्होंने अलग अलग दिया है। उसके बाद PGT chemistry, PGT biology, OT assistant, उसके बाद में देखिए कंप्यूटर लैब और IT assistant का है। बहुत ज़्यादा लोगों ने इसको फॉर्म को भरा है इसलिए। उसके बाद में देखिए बुक बाइंडर का है। नेक्स्ट इसी तरीके से हमारे नेक्स्ट होता चला जाएगा। अभी टोटल 47 यानी कि सैंतालीस Syllabus आए हैं। अब ये देखिए हम पेज नंबर तीन पर पहुंच गए। अगर हमें फर्स्ट पेज पे पहुंचना है तो फर्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं, नंबर वन पर कर सकते हैं, प्रीवियस में जाना है तो वो, और ये इसी तरीके से बढ़ता चले जाएगा और यही इसका मेथड या तरीका होगा डाउनलोड करने का। अब देखिए हम किसी भी Syllabus पर अगर हम क्लिक करें, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर क्लिक किया है फर्स्ट पेज से लेकर ये स्पेशल एजुकेशन फोर नंबर पर है हमारा, मैंने इसके डाउनलोड पर क्लिक किया है। अब इसकी टोटल इंफॉर्मेशन अगर आपको कोई और चाहिए तो उसको भी कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ इसको लिया, अब ये देखिए कि किस तरीके से इसने हमें बताया है कि कौन सा इसके अंदर क्या-क्या कंटेंट शामिल है। सबसे पहले देखिए topics of syllabus for TGT special education teacher, इसी तरीके से सबके होंगे। यहाँ इनका है ह्यूमन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, इसके देखिए ये एक टॉपिक है, पॉइंट है, इसके फाइव सब टॉपिक्स है, one two three four five. इसके बाद में देखिए कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन है इसका, लर्निंग टीचिंग एंड असेसमेंट है, पेडागॉजी ऑफ टीचिंग साइंस है, पेडागॉजी ऑफ टीचिंग मैथमेटिक्स है, pedagogy of teaching social science है। देखिए ये वाला मैंने इसलिए लिया है कि जितने भी सब्जेक्ट्स हैं हमारे मेजर सब्जेक्ट्स, उनकी सबकी जो पेडागॉजी है जो आएगी या कॉमन जो पेडागॉजी आमतौर पर होती है वो यही होती है। यानी कि इन सारे सब्जेक्ट्स की जैसे पेडागॉजी ऑफ टीचिंग साइंस है, साइंस वालों के लिए है, या पेडागॉजी ऑफ मैथमेटिक्स है, मैथ्स के लिए है, सोशल साइंस है, सोशल साइंस वालों के लिए है, pedagogy of teaching of Hindi ये नॉर्मल हिंदी वालों के लिए है, पेडागॉजी ऑफ टीचिंग इंग्लिश ये उनके लिए है। अब देखिए इंक्लूसिव एजुकेशन और human growth and development, contemporary India and education, learning teaching and assessment, ये सारे के सारे टॉपिक्स जो है वो हमारे लास्ट में टीजीटी में जो 10 मार्क्स का होता है और पीजीटी में जो 20 मार्क्स का होता है उसमें आती है। या अगर आपने एग्जाम दिया हो तो आपको याद होगा, या अगर आपने कोई प्रीवियस पेपर देखा तो वो है इंट्रोडक्शन टू सेंसरी डिसेबिलिटीज। अब ये स्पेशल के स्टार्ट हुए हैं यहाँ से, इससे पहले कॉमन है, या तो सिर्फ पेडागॉजी जो 10 मार्क्स की आती है वो है, या फिर और दूसरे सब्जेक्ट्स वाले जो हैं पेडागॉजी उनकी है। Introduction to neuro development disabilities, introduction to locomotive and multiple disabilities, guidance and counselling, early childhood care and education. देखिए ये भी जो पॉइंट है हमारा early childhood and care education, ये 10 मार्क्स की या जो पीजीटी में 20 मार्क्स की पेडागॉजी आती है उसमें होता है। Applied behaviour analysis, community based rehabilitation, application of ICT in classroom, mostly ये भी उसी चीज में आ जाता है। Gender and disability, braille and assistive devices, orientation and mobility, communication options oralism, communication options manual Indian sign language, augmentative and alternative communication, management of learning disability, vocational training, translation and job placement, autism spectrum disorders, identification and assessment of needs, curriculum designing, adaptation and evaluation. ये नॉर्मली पेडागॉजी के 10 या 20 मार्क्स वाले में भी होता है। टीचिंग अप्रोचेज एंड स्ट्रेटजीज ये भी नॉर्मली होता है। Development approach, behavioural approach, cognitive approach, social approach, teaching methods and strategies, ये नॉर्मली हमारे और दूसरे, अ, सब्जेक्ट्स के लिए भी जो 10 मार्क्स की पेडागॉजी होती है उसमें भी होता है। अब देखिए ये टोटल जो हमारे पास में आया ये 5 पोर्शंस में डिवाइड है। इसी तरीके से दूसरे स-, Syllabus भी होंगे। तो कुछ जो मेजर Syllabus हैं वो जैसे ही, अ, अपलोड होंगे उसके बाद उन पर भी वीडियो बनाई जाएगी। तो अगर आपको कोई भी Syllabus ना मिल रहा हो, पीडीएफ में चाहिए, तो आप व्हाट्सअप, टेलीग्राम, जीमेल इन पर भी जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं।